बिहार के शिक्षा विभाग ने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च कर दिया है। तो आज के वीडियो में इस पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप को लेकर जो ज़्यादा कंफ्यूजन हो गया है, तो आपका सारा कंफ्यूजन आज के इस वीडियो में दूर हो जाएगा। एक एक बात अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं, नया पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए जो ये नया पोर्टल ओपन किया गया है, इसके बारे में कौन आवेदन कर सकते हैं, कितना रुपया मिलेगा, क्या आपको इसके साथ ई कल्याण वाला पैसा मिलेगा कि नहीं, अर्थात कि संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगा। आज का यह पूरा वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, बल्कि आप भी दूसरों को समझा पाएंगे कि पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का नया पोर्टल आया है, इसके लिए कौन आवेदन कर सकते हैं, कितना रुपया मिलेगा, किनको किनको मिलेगा। तो एक एक बात को ध्यान से अंत तक समझिएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है। बॉक्स में आकर यहाँ पे सिंपल सा इस चैनल का नाम A R career point type करके सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और जहां पे आपको दिखाई देगा A R career point dot in, इसी पे आपको क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आप बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा Bihar post matric scholarship portal 2021 apply online. इस पे सिंपली आपको रीड मोर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके लिए एक एक जानकारी है, पहले ध्यान से पढ़िए, क्योंकि काफ़ी छात्रों के मन में बैठा दिया जाता है कि कोई भी स्कॉलरशिप आएगा तो उनको क्या लगता है कि ये बिहार सरकार ई कल्याण छात्रवृत्ति है। तो आपके मन में ये चीज़ बैठा दिया गया है कि आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन कर देंगे आपके खाते में पैसा आ जाएगा। यहाँ पे पहुंच के आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ से शुरुआत हो रहा है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये क्या है। तो देखिए जो नया ये पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए पोर्टल बनाया गया है, ये जो एनएसपी के लिए ऑनलाइन आवेदन आप करते हैं, एनएसपी नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, वही छात्रवृत्ति ये भी है, एनएसपी वाला यही है, इसमें कुछ अंतर नहीं है। लेकिन इसमें क्या किया गया कि आप देख रहे हैं कि एनएसपी में बड़ा ज़्यादा समय लग जा रहा है, क्योंकि वो संपूर्ण इंडिया के बच्चों को हर स्टेट और तरह तरह के स्कॉलरशिप को कवर करता है, जिसको देखते हुए पैसा मिलने में काफ़ी समय लग जा रहा है। अब पता चला कोई छात्र इंटर में एडमिशन लिया, इंटर में अपने कॉलेज फी के लिए वो एनएसपी स्कॉलरशिप प्राप्त करना चाहता था और वो इंटर पास कर गया, अभी तक स्कॉलरशिप मिला नहीं। तो इसको देखते हुए बिहार के शिक्षा विभाग ने क्या किया है कि एनआईसी के मदद से एक अलग पोर्टल तैयार कर लिया है और इस पोर्टल से क्या होगा कि आपको तुरंत, अर्थात कि जैसे ही आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे और उसके बाद आपका वेरिफिकेशन होगा, वो लोग ऑनलाइन माध्यम से जैसे एनएसपी का वेरिफिकेशन होता है वैसे ही वो लोग वेरिफिकेशन करेंगे, आपके द्वारा दिया गया डाटा सही होगा, सभी क्राइटेरिया को पूरा करते होंगे तो आपके खाते में पैसा भेजा जाएगा। कितना भेजा जाएगा आगे हम लोग चर्चा करेंगे। इसके लिए कौन कौन छात्र ऑनलाइन कर सकते हैं, तो जो भी छात्र मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा, सिर्फ मैट्रिक की बात हो रहा है, मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा 2019 से 20 में या 20 से 21 या 21 से 22 के सेशन में उत्तीर्ण कर लिए हैं और वर्तमान में कहीं ना कहीं किसी न किसी कॉलेज में स्टडी कर रहे हैं, वही छात्र इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जनरल को छोड़कर बाकी सभी S C, S T, B C, E B C, विकलांग श्रेणी के छात्र सभी इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न आएगा कि क्या ये हमको छात्रवृत्ति मिलेगा, तो क्या हमको ई कल्याण छात्रवृत्ति मिलेगा कि नहीं। देखिए, ई कल्याण छात्रवृत्ति नहीं है, वो ई कल्याण जो मैट्रिक इंटर पास मिलता है वो होता है प्रोत्साहन राशि, अर्थात कि आप पास कर गए, आपने अच्छा काम किया, आपने पूरा मनोयोग से पढ़ाई किया, तो आपको बिहार के शिक्षा विभाग की तरफ से प्रोत्साहन राशि दिया जाता है, तो वो अलग है। ये आपको मिलेगा तभी वो मिलेगा, ये नहीं मिलेगा तभी आपको मिलेगा। स्कॉलरशिप है, जैसे एनएसपी है बिल्कुल वही है, एनएसपी 2.0 के तहत यह भी संचालित हो रहा है। उम्मीद करता हूं आप समझोगे कि ये स्कॉलरशिप है, वो आपका प्रोत्साहन राशि है, दोनों को एक नहीं समझना है। वो ई कल्याण छात्रवृत्ति दूसरा, वो मैट्रिक इंटर फर्स्ट डिवीजन करने पे वो मिलेगा, ये मिलेगा तभी आपको वो मिलेगा, ये नहीं मिलेगा तभी वो आपको मिलता है। इसमें उसमें कोई भी तुलना नहीं है। ये एनएसपी वाला है। तो यहाँ पे देखिए आप एप्लीकेशन फी, इसके लिए आवेदन फी कितना है, जीरो रुपया। एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। एक बात बिल्कुल क्लियर समझना है, क्योंकि काफी गलत जानकारी आजकल फैलाया जा रहा है और छात्र को लगता है कि हम रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो सभी कल्याण छात्रवृत्ति हमको पैसा मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट्स, तो देखिए ये डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगा जाएगा अगर आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो। तो यहाँ से एक एक जानकारी आप पढ़ लेंगे कि आपसे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मांगा जा रहा है। यहाँ से ध्यान से समझिए, क्योंकि पहले जब आप इसके क्राइटेरिया को फुलफिल करते होंगे तभी ये स्कॉलरशिप के लिए आपको आवेदन करना है। सबसे पहला क्राइटेरिया कह रहा है कि अगर आप 2019 से 20, 20 से 21 या 21 से 22 के सीजन में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए हैं और अभी आगे आप पढ़ाई किसी कॉलेज से या किसी इंस्टीट्यूट से करें तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, अगर आप बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी, ओटी के छात्र हैं तो। उसके साथ साथ तभी आप रजिस्टर करेंगे जब आपके इंस्टीट्यूट अर्थात कि जिस कॉलेज में या जहां पे भी आप पढ़ाई इस समय कर रहे हैं वो जो है एनएसपी पे, अर्थात कि जो ये नया पोर्टल बनाया गया है बिहार के शिक्षा विभाग की तरफ से, इस पे रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो ये कुछ क्राइटेरिया और नीचे क्राइटेरिया दिया गया है कैसे आपको आवेदन करना है, ये भी आके आप पढ़ सकते हैं। अब देखिए, अगर आपको ऑनलाइन आवेदन करते समय इसको यहाँ पे समझ लीजिए, क्योंकि फिर हम लोग पीछे नहीं आएंगे। जहाँ पे आपसे बोला जाएगा कि यहाँ पे आपको अपने कॉलेज के अर्थात कि जहाँ पे आप वर्तमान में स्टडी कर रहे हैं, मान लीजिए कोई छात्र 2019 में उत्तीर्ण किया तो दूसरे क्लास में होगा, जो जो 2020 में उत्तीर्ण किया वो दूसरे क्लास में होगा, जो 2021 में उत्तीर्ण किया अभी उनका एडमिशन हुआ है, तो आप जहां पे भी पढ़ रहे हैं तो वहां पे आपको ये रसीद भर के देना पड़ेगा। चलिए रसीद किस फॉर्मेट में है ये भी देख लीजिए। व्यू पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं बताता हूं ये वेबसाइट आपको सिर्फ सही सूचना देने के लिए बनाया गया, यहाँ पे कुछ भी फेक जानकारी नहीं है। तो देखिए जैसे ही आप रसीद पे आके व्यू पे क्लिक करेंगे, ताकि मेरा उद्देश्य है कि एक एक चीज आप पहले समझ कर तब आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, तो इसमें आप समय जया करेंगे, पता चला आपका रजिस्ट्रेशन, आप रजिस्ट्रेशन किए रिजेक्ट हो गया। अब यहाँ पे देखिए जैसे ही मैंने रस, रसीद के आगे जो व्यू था उस पर क्लिक किया तो कुछ इस तरह का ही जो रसीद में जितना आप डिटेल्स भरेंगे, जितना आपका फी लगता है, एडमिशन फी, ट्यूशन फी जो भी है, इसी के आधार पे आपका स्कॉलरशिप अलॉट किया जाएगा, अर्थात कि कोई में कोई भी इसमें फिक्स राशि नहीं है। तो ऐसे आपको रसीद डाउनलोड करके देख लेना है। इस तरह गूगल के सर्च बॉक्स में A r carrier point dot in search करके यहाँ पे आके एक एक जानकारी पहले पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ से आपको रसीद पे व्यू पे क्लिक करके डाउनलोड करके देख लेना है। फिर आगे जहाँ पे मांगेगा मोडिफाइड सर्टिफिकेट, अर्थात कि ये क्या होता है कि ये बताता है कि वास्तव में आप जिस कॉलेज के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, जहाँ पे इस समय पढ़ाई कर रहे हैं, वो जो आप दावा कर रहे हैं वो आपका दावा सही है कि नहीं। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे जैसे ही ये व्यू बना है, इस पे आपको क्लिक करके देख लेना कि कैसा ये सभी आपको ऑनलाइन आवेदन करते समय लगेगा। आप व्यू पे क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने आ जाएगा बोनाफाइड सर्टिफिकेट। ये कुछ इस रूप में होता है। यहाँ से आपको कॉलेज के तरफ से इसको भरवा करके आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, किस ईयर में आपका एडमिशन हुआ है, किस कोर्स के लिए आप पढ़ाई कर रहे हैं, किस यूनिवर्सिटी स्कूल में, आपका कैरेक्टर कैसा है, स्कूल से यहाँ पे सिग्नेचर करा के इसका भी पीडीएफ अपलोड करना पड़ेगा। करता हूँ यहाँ से एक एक चीज आपके दिमाग में क्लियर हो रहा होगा कि 2019 से 21-22 तक कभी भी आप मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण करके आगे पढ़ाई कर रहे हैं तभी आपको ऑनलाइन आवेदन करना। ये छात्रवृत्ति है, क्योंकि यहाँ पे देखिए फी का रसीद मांगा जाएगा, यहाँ पे आपसे प्रमाण पत्र मांगा जाएगा कि वास्तव में आप स्टडी कर रहे हैं कि नहीं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि किस साल के लिए, अगर किस साल में आप मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं और किस कास्ट से हैं और आपके लिए कितना का फैमिली इनकम सर्टिफिकेट बनाकर लगाना पड़ेगा, तो ये भी यहाँ से एक एक डाटा आप देख सकते हैं। यहीं पे आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है अप्लाई ऑनलाइन। इस पे क्लिक करने से पहले आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको करना है नीचे की तरफ यहीं पे आना है और जहां पे आपको दिखाई दे रहा है डाउनलोड गाइडलाइंस, इस पे सिंपली आपको क्लिक करके छोड़ देना है। यहां से क्या होगा, गाइडलाइंस डाउनलोड होकर आपके सामने ओपन हो जाएगा। पहले आपको गाइडलाइंस पढ़ना है, के बाद ही आपको आवेदन करना है। तो यहाँ पे देखिए गाइडलाइंस में बताया जा रहा है इसके बारे में कि जो भी यहाँ पे सूचना मैंने शुरू में बताया वही रिपीट किया गया। जैसा कि मैंने बताया कि एनएसपी के द्वारा ही संचालित हो रहा है 2.0, सिर्फ इसको अलग पोर्टल कर लिया गया ताकि छात्रों को एनएसपी पे जाके ऑनलाइन आवेदन नहीं करना पड़ेगा और जो ज़्यादा समय लगता है वो समय आपका बचे। तो यहाँ से एक एक चीज़ पढ़ लीजिएगा कि इसका अध्यक्ष कौन है, कैसे आपको सर्टिफिकेट बनवाना है, कौन कौन छात्र आवेदन कर सकते हैं, छात्रवृत्ति की दर तो मैंने बताया कि जैसा आपका कास्ट होगा और जो आप रसीद बनवाकर अपलोड करेंगे उसी के आधार पर तय होगा। एक जानकारी आपको डाउनलोड गाइडलाइंस पे क्लिक करके पहले आपको पढ़ लेना है। जैसे मैं बता रहा हूं अगर वैसे आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके तब आवेदन करेंगे तो आपका आवेदन रिजेक्ट नहीं होगा, आपका पैसा एक मंथ के अंदर में आ जाएगा। उसके बाद गाइडलाइंस पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो बताया गया था कि आपका इंस्टीट्यूट रजिस्टर है कि नहीं, कि अर्थात कि आप जिस कॉलेज में एडमिशन लिए वो कॉलेज का इस पे पोर्टल पे अपडेट किया गया है नहीं, तो अब रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन इस पे आपको सिंपली क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह पेज ओपन होगा। एक एक जानकारी इस वेबसाइट पे अपडेट किया गया है, तो इसलिए मैं जिस तरह फॉलो कर रहा हूं वैसे ही आपको यहाँ पे आके फॉलो करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको स्टेट चुनना है क्योंकि एनएसपी वाला ये देखिए ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे बिहार से हम लोग हैं, बिहार। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से होंगे वहां पे आप सेलेक्ट करेंगे। अभी डिस्ट्रिक्ट का डिटेल दिया गया है, चलिए मैं एक डिस्ट्रिक्ट ऐसा ही आपको समझाने के लिए सेलेक्ट कर ले रहा हूँ।
यहाँ पे आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है अपना। यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूट टाइप अर्थात कैसे आप इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं इसमें वैसे आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं भी यहाँ पे कोई टेन प्लस टू यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आपको फिल्टर में कुछ देना चाहते हैं तो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सर्च रिजल्ट देना चाहते हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि मुझे इस कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए। नहीं तो जितना मैं डिटेल फिल किया उतना डिटेल फिल करके आप जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए सभी डिटेल आ जाएगा कि डिटेल आया है। अगर आप इसका कॉलेज में किसी में अगर पढ़ाई कर रहे होंगे तभी आपको इसके लिए आवेदन करना है, अन्यथा आपका आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। और किस कोर्स के लिए, तो यहाँ पे व्यू कोर्स डिटेल पे क्लिक करके आप कोर्स भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आ गया आर्ट, साइंस, कॉमर्स, आप जिस स्ट्रीम से पढ़ रहे हैं ऐसे ही आप जो सेलेक्ट करेंगे, इंजीनियरिंग कर रहे होंगे जहां से होंगे वैसे आप सेलेक्ट करके आपको चेक कर लेना है। यहाँ से आपको देख लेना है कि वर्तमान में जहां पे आपका नामांकन हुआ है यहाँ पे रजिस्टर्ड हुआ है कि नहीं। अगर कोई नहीं, अगर कोई रजिस्टर्ड नहीं हुआ इंस्टीट्यूट तो आपको घबराने की बात नहीं, क्योंकि इसका अंतिम डेट फिक्स नहीं किया गया है। तो अभी आपको कुछ दिन यहाँ से आके चेक करते रहना है और जैसे ही अपडेट होगा उसके बाद ही आपको इसके लिए आवेदन करना है। उसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट लिस्ट पे भी वैसे ही क्लिक करके अपना स्कूल कॉलेज अपना सेलेक्ट करके ऐसे अपना देख सकते हैं कि आपका नाम है कि नहीं। अगर नाम होगा तब ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इतना करने के बाद अगर आपको लगता है कि हाँ मैं एलिजिबल हूँ तभी आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। चीज चेक करने के बाद अब देखिए यहाँ से मैं अब अप्लाई करके आपको फॉर्म भर के बता रहा हूँ, तब भी और चीज आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ फॉर्म में जो जो डाटा मांगा जा रहा है वो आपके पास है कि नहीं, तभी आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो अगर आप एस सी एस टी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके सीधे आप वहाँ पे पहुंच सकते हैं। बी सी बी सी के छात्र हैं तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन चलिए हम लोग सीधे ऊपर वाले लिंक से चलते हैं। अप्लाई ऑनलाइन पे मैंने क्लिक किया, कुछ इस तरह पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और मान लीजिए आप ईबीसी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे या आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह कुछ पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको नीचे की तरफ बढ़ना है और यहाँ पे देखिए जो बताया जा रहा है कि न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे देखिए न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। के सामने कुछ इस तरह स्टेप ओपन होगा, नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ दोनों पे टिक करने के बाद कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको नाम, जेंडर, आधार नंबर, ये सभी चीज यहाँ पे जो भी डिटेल मांगा जा रहा है उतना डिटेल फिल करके यहाँ पे कैप्चा जो ओटीपी जाएगा उस पर आपको क्लिक करके सिंपल आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यहाँ पे आपके आधार वेरीफाई करने के लिए ओटीपी जाएगा, जो भी यहाँ पे डिटेल बताया जा रहा है इसको आपको क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन अर्थात कि लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आपको बैक आना है और यहाँ पे जो स्टूडेंट लॉगिन ऑप्शन दिखाई दे रहा है सिंपली आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको तो आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था, जो आपका यूजर आईडी है, पासवर्ड है और कैप्चा है, इसको फिल करके आपको लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। वहां पे आपको एक एक चीज ऑनलाइन भरना है। मैं सिर्फ फॉर्मेट समझा रहा हूं। यहाँ पे आपको सभी डिटेल, अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम, यहाँ पे अपना एड्रेस, उसके बाद यहाँ पे IFSC code, bank account number, ये सभी डिटेल भरने के बाद यहाँ पे देखिए जो वर्तमान में आप पढ़ाई कर रहे हैं इंस्टीट्यूट का डिटेल यहाँ पे आपको फिल करना है। ईयर आपका चल रहा है स्टूडेंट, ये सभी चीज आसान है, आपको फिल कर सकते हैं।
उसके बाद देखिए नीचे यहाँ पे बताया जा रहा है कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है। तो सबसे पहले आपको अपना पासपोर्ट साइज का फोटो लगेगा, टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्व का सर्टिफिकेट, अगर आप ट्वेल्व उत्तीर्ण कर रहे हैं, नहीं किए हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है इफ अप्लीकेबल, अर्थात कि अगर आपके पास होगा तभी लगेगा। उसके बाद अगर आप ग्रेजुएशन मान लीजिए उत्तीर्ण कर लिए तो ग्रेजुएशन का भी सर्टिफिकेट लगेगा, नहीं किए हैं कोई बात नहीं, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन भी उत्तीर्ण कर लिए तो उसका भी सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। रेसिडेंशियल आपसे मांगा जाएगा, अर्थात कि आपका निवास लगेगा। कास्ट सर्टिफिकेट आपको चाहिए, कितना केबी में चाहिए, यहाँ पे एक एक जानकारी दिया गया है, मैंने वेबसाइट पे भी यही चीज़ अपलोड किया, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। इनकम सर्टिफिकेट कितना का इनकम चाहिए वो भी मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था, वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। यहाँ पे बोनाफाइड सर्टिफिकेट कैसे होता है मैंने बताया, वहाँ से क्लिक करके आप देख लीजिएगा, उसी फॉर्मेट में आपको पीडीएफ इसका अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आपको जो कॉलेज का रसीद मैंने बताया शुरू में ही, वो रसीद आपको अपलोड करना है, और जो भी आप लास्ट ईयर एग्जाम पास किए उसका सर्टिफिकेट। चीज करने के बाद आपका वो लोग वेरीफाई करेंगे, जितना के लायक आपका होगा छात्रवृत्ति उतना अलॉट करके आपके खाते में भेजा जाएगा। जैसे मैंने बताया वैसे ही आपको गूगल के सर्च बॉक्स में इस चैनल का नाम टाइप करना और यहाँ पे पहुंच के पहले एक एक स्टेप फॉलो करना है। जैसे मैंने बताया वैसे आपको अपना इंस्टीट्यूट का नाम देखना है। यहाँ पे देखिए सभी डॉक्यूमेंट्स का डिटेल दिया गया है, ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको देखना है। उसके बाद आपको अपना नाम देखना है, जैसे आप इसके लिए एलिजिबल है कि नहीं, आप जिस इंस्टीट्यूट जिस कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं वो इस पर अपडेट किया गया है कि नहीं। यहाँ से आपको रसीद का फॉर्मेट देखना है, यहाँ से कि आपके पास वैसा है कि नहीं। यहाँ से आपका प्रमाण पत्र जो मांगा जा रहा है, यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट किस ईयर में आप पास किए, कितना का इनकम सर्टिफिकेट आपको बनवाना है। ये सभी चीज़ करने के बाद यहाँ से एक एक चीज़ आपको अपना इंस्टीट्यूशन का लिस्ट देखने के बाद, आपका अपना नाम देखने के बाद, गाइडलाइंस डाउनलोड करके पढ़ने के बाद, तब आपको अगर लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तब आप अप्लाई करेंगे, तो आपको एक मंथ के अंदर में आपके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। यहाँ से आकर अपने इंस्टीट्यूट का नाम जरूर देखिएगा। अगर आपका इंस्टीट्यूट नहीं होगा तो घबराने की बात नहीं, क्योंकि इसका भी डेट है तो आपका इंस्टीट्यूट का भी टाइम दिया गया है, वो लोग भी रजिस्टर इस पर कर रहे हैं। जैसे ही कर लेंगे बाद आके आप चेक करेंगे तो आपको डिटेल आपके सामने ओपन होगा और आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो मैं आज आपको एक डिटेल वीडियो देने का प्रयास किया हूं ताकि कोई भी कंफ्यूजन अब आपके अंदर नहीं बचा होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन होगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और सभी कंफ्यूजन के समाधान के लिए इस वेबसाइट के इस पेज पे पहुंच के एक एक जानकारी आप पढ़ सकते हैं, कोई भी कंफ्यूजन आपके अंदर नहीं बचेगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।